Hello everyone, a very good morning to all और आप देख रहे हैं News World India. मैं हूं आपके साथ काजोल। आज पर्यावरण दिवस है, ENVIRONMENT DAY, तो एक पौधा जरूर लगाएं क्योंकि लगातार जो प्रकृति है वो कहीं ना कहीं दूषित होती हुई नजर आ रही है। तो हम सभी का फर्ज है कि हमारी पृथ्वी को, पर्यावरण को स्वच्छ बनाएं। इसके साथ ही मैं उम्मीद करती हूं आप सभी लोग अपना ख्याल रख रहे होंगे। कोरोना के केसेस कम हुए हैं लेकिन कोरोना अभी खत्म नहीं हुआ है, तो ऐसे में ज़्यादा से ज़्यादा अपना और सबका ध्यान रखें। तो अब चाय की चुस्कियों के साथ शुरुआत करते हैं आज सुबह की बड़ी खबरों की। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए सुबह 11 बजे विश्व पर्यावरण दिवस कार्यक्रम में भाग लेंगे। ये कार्यक्रम पेट्रोलियम, पर्यावरण, वन और जलवायु परिवर्तन मंत्रालय द्वारा संयुक्त रूप से आयोजित किया जा रहा है। इस साल के कार्यक्रम का विषय बेहतर पर्यावरण के लिए जैव ईंधन को बढ़ावा देना है। इस कार्यक्रम के दौरान प्रधानमंत्री भारत में 2020 से 2025 के दौरान एथेनॉल सम्मिश्रण से संबंधित रोड मैप के बारे में विशेषज्ञ समिति की रिपोर्ट जारी करेंगे। विश्व पर्यावरण दिवस मनाने के क्रम में भारत सरकार तेल कंपनियों को 1 अप्रैल 2023 से एथेनॉल मिश्रित पेट्रोल को एथेनॉल की 20% तक की प्रतिशतता के साथ बेचने और उच्च एथेनॉल मिश्रणों ई बारह और ई पंद्रह से संबंधित बीआईएस विनिर्देश के बारे में निर्देश देते हुए ई बीस अधिसूचना जारी कर रही है। और हमारी दूसरी खबर कोरोना से जुड़ी हुई है। कोरोना संक्रमण की दूसरी लहर से शहर की तुलना में ग्रामीण क्षेत्र ज्यादा प्रभावित हुए हैं। Centre for science and environment ने अपनी रिपोर्ट में कहा है कि पिछले महीने देश में तिरपन फीसदी नए मामले और बावन फीसदी मौतें ग्रामीण क्षेत्रों में दर्ज की गई। सीएसई ने कहा कि कोविड महामारी ने भारत की स्वास्थ्य प्रणाली को गंभीर रूप से उजागर कर दिया है। भारत में शहर की खराब स्थिति सुर्खियों में रही है। वहीं ग्रामीण क्षेत्रों में फैल रहा संक्रमण एक और अधिक चिंताजनक विषय है। ग्रामीण भारत में सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्रों को छिहत्तर फीसदी अधिक डॉक्टरों, छप्पन फीसदी अधिक रेडियोग्राफरों और पैंतीस फीसदी अधिक लैब टेक्नीशियंस की आवश्यकता है। और ये हमारी अगली खबर आप सभी लोगों से जुड़ी हुई है क्योंकि आप सभी लोग सोशल मीडिया जरूर इस्तेमाल करते हैं और भारत में व्हाट्सएप करोड़ों लोग इस्तेमाल कर रहे हैं। तो अपने बेहतरीन और सुविधाजनक फीचर्स के लिए popular instant messaging app WhatsApp जल्द एक और काम का फीचर लेकर आने वाला है। मल्टी डिवाइस सपोर्ट फीचर के नाम से आने वाले इस फीचर में यूजर्स एक साथ चार डिवाइस में अपना एक ही व्हाट्सएप अकाउंट को एक्टिव रख सकेंगे।
व्हाट्सएप की अपडेट पर नजर रखने वाली Website W A beta info ने इस बात की जानकारी दी है। व्हाट्सएप के मल्टी डिवाइस सपोर्ट फीचर को कंपनी जल्द ही लॉन्च कर सकती है। इस फीचर से पहले यूजर सिर्फ एक ही डिवाइस में एक व्हाट्सएप अकाउंट एक्टिव रख सकते थे। अगर अभी की बात करें तो व्हाट्सएप अकाउंट एक डिवाइस में लॉगिन रह सकता है और उसके बावजूद अगर आप अन्य डिवाइस में व्हाट्सएप अकाउंट लॉगिन करते हैं तो पहले वाली डिवाइस में WhatsApp account automatic log out हो जाता है। इस नए फीचर के आने के बाद यूजर्स की ये परेशानी दूर हो जाएगी। और हमारी अगली खबर है उत्तर प्रदेश से। जी हां, उत्तर प्रदेश के मुखिया YOGI ADITYANATH का आज उनचासवां जन्मदिन है। नाथ समुदाय के अगुआ गोरक्षपीठ के महंत YOGI ADITYANATH लगातार पांच बार सांसद भी रह चुके हैं। यूपी की सत्ता को शीर्ष पर पहुंचाने वाले YOGI ADITYANATH, जिनका नाम अजय सिंह बिष्ट था, लेकिन नाथ संप्रदाय की ओर से दीक्षा लेने के बाद उन्होंने अपना नाम बदल लिया। यूपी के मुख्यमंत्री YOGI ADITYANATH का जन्म 5 जून 1972 को उत्तराखंड के पौड़ी गढ़वाल जिले के पंचूर गांव में हुआ था। इनके पिता का नाम आनंद सिंह बिष्ट और माता का नाम सावित्री देवी है। योगी कुल सात भाई बहन हैं। YOGI ADITYANATH अपने माता पिता के पांचवें संतान हैं। मात्र 22 साल की उम्र में वो योगी बन गए थे। तो चलिए अब देश दुनिया की तमाम खबरों के बाद रुख करते हैं बॉलीवुड की खबरों का और टीवी से जुड़ी खबरों का। सीरियल YE RISHTA KYA KEHLATA HAI में एक आदर्श पति का रोल निभाने वाले KAran MEHRA पर हाल ही में उनकी पत्नी और टीवी एक्ट्रेस निशा रावल ने मारपीट और एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर करने के आरोप लगाए थे, जिसके बाद पूरी टीवी इंडस्ट्री इस खबर को सुनकर हैरान रह गई। तो वहीं अब इन आरोपों के बाद सोशल मीडिया पर करण की उनकी को स्टार हिमांशी पराशर के साथ कुछ तस्वीरें और चैट बड़ी तेजी के साथ वायरल हो रही हैं। बता दें कि करण और हिमांशी पिछले काफी वक्त से एक साथ एक सीरियल मावान ठंडिया छावा में काम कर रहे हैं। दोनों की जोड़ी को शो में काफी ज्यादा पसंद किया जा रहा है। वहीं खबरों के मुताबिक दोनों को सेट पर अक्सर एक साथ वक्त बिताते हुए देखा जाता है, जिसके बाद ये अंदाजा लगाया जा रहा है कि करण का अफेयर हिमांशी के साथ ही चल रहा है। फिलहाल देखना होगा कि इसमें क्या कुछ सच्चाई है। तो सुबह की TAAJA KHABRON में इतना ही, लेकिन हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और जितना प्यार लगातार आप News World India को दे रहे हैं इतना प्यार ही लगातार देते रहें। साथ ही साथ मुंह पर मास्क जरूर लगाएं और सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करें। राज्य धीरे-धीरे कुछ कर्फ्यू में, लॉकडाउन में ढील दे रहे हैं, तो अभी सिर्फ ढिलाई हुई है, कोरोना खत्म नहीं हुआ है। अपना ज़्यादा से ज़्यादा ख्याल रखें और ताज़ा अपडेट के लिए पूरे दिन देखते रहें News World India.